ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है सिंग राशी वालू हो जाओ तयार क्योंकि अब आपको भगवान शनिदेव के असिरवास से चार जून से दस जून यानि कि इन साथ दिनों में तूफानी ख़बर की प्राप्ती होने वाली है जद उस्तो भगवान शनिदेव के असिरवास से आपके लिए इन साथ दिनों का समय बहुती अच्छा समय रहने वाला है जैंदोस्तो भगवान शनीदेव अब आपके ओपर बहुत अधिक प्रशन हो गए हैं जिससे आपके लिए इन साथ दिनों का समय बहुती अच्छा समय सावित होने वाला हैं भगवान शनीदेव के असिरवास से इन साथ दिनों में आपको अनेक और प्रकार की बड़ी बड़ी खुशकवरी बड़े लाव धनलाव और बड़े बड़ी सपलताओं की प्राप्ति होने वाली हैं जिससे आपका जीवन बदल जाएगा लाइक अभी कर दें कमेंट स्वोक्स में जैश शनीदेव अवश्य लिख दें जिससे भगवान शनीदेव का असिरवाद आपको शीदे प्राप्त हो सके और शाते साथ अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करे जिससे समय समय पर इसी प्रकार की महत्पापुन गैनवर्दक वीडिया आप लोगो तक पहुंच सके चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहीगा भगवान शनीदेव के असिरवाद से आपके लिए चार जून से दस जून यानि किन साथ दिनों का यह महत्पापुन समय दोस्तों यह समय ग्रह गोचर पून रूप से आपके पक्ष में हैं आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत वैशशक्त बनेगी आलस छोड़कर पूरे मनो योग से अपने लक्षय को पूरा करने में आप शंगलन रहेंगे युवा वर्ग अपने केरियर के प्रिती पून एक कागर चित रहेंगे और सफलता भी अवश्य ही प्राप्त करेंगे दोस्तों साथिसाथ आप लोग कैसी भी परिष्टिती में शामान्य रहते हैं आप अपने कर्म वे प्रुशार्थ के माध्यम से अपनी उपलब्दियों को हासिल कर लेंगे शंतान के विद्या अध्यन से संबंदित कोई महत्पपूर्ण कर रहें शंपन होगा दोस्तों साथिसाथ उधार दिया हुआ पैसा प्राप्त करने के लिए अब उचित अवशर हैं इसलिए आप प्रियास रत रहें बच्चों से संबंदित कोई समस्या हल होने से बहुत अधिक आपको रहत महसूस होगी किसी नजदीक रिष्टिदार से पुराने मतभेद दूर होकर संबंद पुने सोहार्द पूर्ण बनेंगे शाथिसाथ पिछले कुछ समय से चल रही स्वास्त संबंदित परिसानियों में ऐ प्रतियासित सुधार आने से स्वैम को आप उड़ जावान महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास वे पराक्रम से अपने कार्यों को पूरा करने में आप शक्षम रहेंगे घर में किसी धार्मिक आयोजन संबंदित योजना भी बनेगी दोस्तों साथिसाथ अगर कोई भवन निर्मान संबंदी कार्य रुका हुआ हैं तो अब इस समय उसका पूर आनिक द्रश्टिकोन तता उन्नत सोच आपके घर तता व्यवशाय दोनों में समांजस बना कर रखेगी दोस्तों साथिसाथ यह समय प्रोफेशनल पढ़ाई में अध्यनरत विद्यार्तियों को उचित सफलता प्राप्त होगी आप अपने लक्षय के प्रती पूर्ण रू दोस्तों साथिसाथ यह समय दूसरों के मामलों में हस्त छेप आप ना करें जिसकी वज़ेए से एक कारण ही लोग आपके खिलाफ हो जैएंगे बिना पड़े किसी भी कागज या फिर दस्तावेज़ पर आप हस्ताक्षर ना करें साथ ही क्रोध वे गुस्से पर अंकुस रखना आपके लिए अतियावशक है साथ साथ इस्तियों को मजबूत करने के लिए किसी अनुचित कार्य का सहरा आप ना लें अन्य था कोई परिशानी उत्पन हो सकती है कोई वेक्ती आपसे चिकनी चुपड़ी बाते करके आपकी कोई गुप्त बात निकल वा सकता है इसलिए आप साथ इसाथ किसी के साथ भी बात चीत करते समय बहुत अधिक ध्यान रखें कि आपकी किसी नकारात्मक बात से संबंद बहुत अधिक खराब हो सकते हैं महिलाएं विपरीत लिंगी विक्तियों के साथ बात चीत के दोरान साफधानी बढ़ते किसी प्रकार की बदनामी भी हो सकती है दोस्तों साथ यह समय नकारत्मक प्रवर्ति के लोगों से आप दूरी बना कर रखें क्योंकि उनके दोरा समाज में आपके खिलाफ कुछ गलत फैमिया उत्पन करने की योजनाएं बन सकती है कभी कभी गुस्से में आप आक्रमक रुख अपना लेते हैं जिससे आप अपने लिए ही परेशानिया खड़ी करते हैं अपने इस वेवार पर थोड़ा आप कंट्रोल करें दोस्तों साथ साथ यह समय कभी कभी किसी नकारत्मक परस्तितियों के उत्पन होने से विचलित और निरास भी आप हो सकते हैं फिजूल खर्ची पर भी नियंतन रखना आपके लिए अतियावशक है रूपे पैसे के लेन देन के मामलों में किसी पर भी भरोसा आप ना करें किसी रिष्टेदार से सम्बंदित एप्रिय समाचार प्राप्त होने से मन काफी उदास रहेगा दोस्तों साथ साथ यह समय किसी लापरवाई की वज़े से पैसा बरबाद हो सकता है इसलिए आप सावधान रहें बहतर होगा कि कोई भी निर्णे लेने से पहले अनुबवी व्यक्ति की सला आप अवश लें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात अगर आपकी लव लाइफ की करें तो यह समय पती पतनी के बीच चल रही गलत फैमिया दूर होंगी साथ ही किसी विपरीत लिंगी व्यक्ति से भी मुलाकात हो सकती है परिवारिक परिस्तितियां पूर्णतें पक्ष में रहेंगी घर के बड़े बुजुर्गों का अशिरवाद वे सयोग घर के वाकावरण को शुखद में बना कर रखेगा दोस्तों साथी साथ यह समय विपरीत परिस्तितियों में जीवन साती का पूर्ण सयोग आपको प्राप्थ होगा प्रेम संबंद भी मर्यादित रहेंगे दोस्तों साथी साथ यह समय परिवार में शुक्सांति का वातावरण बना रहेगा मित्रों के साथ परिवारिक गैट टूगेदर प्रसंदता वे नई उर्जा आपको प्राप्थ करेगी जिससे परिवार में खुशनुमा वातावरण रहेगा और आपके प्रेम संबंद भी बहुत अधिक मजबूत होंगे दोस्तों बात अगर आपके करियर और वैवसाय की करें तो यह समय वैपार में कुछ परिशानिया महसूस होंगी नए तथा अजनभी लोगों पर आप विश्वास ना करें तथा अपने निर्णे को ही प्रात्मिक तादें कोई नजदी की यत्रा संपन भी हो सकती है जो आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगी नोकरी पेसा व्यक्ती अपने ऑफिस में अपना उचित वैवार बना कर रखें दोस्तों साते साथ वैपार को पुने उठाने के लिए आप भरसक प्रियास और परिश्रम करेंगे आंसिक रूप से आपको सफलता भी प्राप्त होगी परन्तों कुछ विरोधा भासी प्रवर्ती के लोगों से दूरी बना कर रखें नौकरी में लक्षा को पूरा करने के लिए बौस वे अधिकारियों का दवाब बना रहेगा किसी प्रकार के तनाव वे टकराव होने की इस्तिती बन रही है परन्तों अगर आप धहरे और सैयम से काम लेंगे तो परिस्तितियां उन्हें सामान ने हो जाएंगी किसी अनुबवी वेक्तिक की सला आपको मुश्किल प्रिस्तितियों से निकानने में आपकी मदद करेगी दोस्तों साथि साथ वेपार में भहुत अधिक आपको मेहनत और परिश्रम करने की आवश्यक्ता है यह समय आपको कुछ शकारात्मक प्रिणाम भी प्राप्त होंगे तथा विस्तार संबंदी कुछ नई योजनाई भी बनेंगी परन्तु अपने काम के क्वालिटी पर और अधिक आपको ध्यान देने की आवश्यक्ता है जिस पर इस समय कुछ विचार विमर्स भी होने की संबावना है परन्तु पार्टनर तथा कर्मचारी की हर गतिविदी तथा क्रिया कलाप पर नजर रखना आपके लिए अति आवश्यक्ता है आपकी व्यपारी के सूचनाई भी लीक हो सकती है परन्तु आपका पूर्ण रूप से समर्पित भाब, कारोबार और नोकरी में आपको कुछ अच्छे परिणाम हासिल करवाएगा किसी को पैसा देने से पहले धनकी वापसी भी सुनिचित करना आपके लिए अति आवश्यक्ता है आपका पैसा भी फस सकता है, सावधान रहें दोस्तो बात अगर आपके स्वास्त की करें तो यह समय वाहन बहुती आप सावधानी पूर्वक चलाएं किसी प्रकार की चोट या फिर दुरगटना के योग बन रहे हैं हलकी फुलकी मौसमी बीमारी जैसे खांसी जुखाम आपको रह सकता है इसमें किसी भी प्रकार की आप लापरभाई ना वरतें तनाव अवसाद वे मौसमी बीमारियों से थोड़ा आप बच कर रहें अपनी दिन्चरिया और खानपान को विवस्थित रखें दोस्तों साथ साथ कुछ समय से चल रही स्वास्थ संबंदित परिस्थानियों से यह समय आपको रहत मिलेगी रोग निर्वत्ती के लिए ब्रकर्तिक तरीकों को अधिक अपनाए इसके लिए आप कुछ समय मेडिटेशन में व्यतीत करें ऐसा करना आपके स्वास्थ के लिए बहुती अच्छा रहेगा